Hello everyone, today we are going to discuss about network devices. तो हम जानेंगे इस वीडियो के अंदर कि Network devices क्या होते हैं, क्योंकि इंटरनेट का यूज करने के लिए हमें Network devices के बारे में पता होना चाहिए। वैसे तो बेसिकली अगर हम साइबर सिक्योरिटी में जाते हैं तो नेटवर्क का ही सबसे ज्यादा रोल होता है उसमें, क्योंकि नेटवर्क की वजह से इंटरनेट चलता है और इंटरनेट चलाने के लिए जो जो डिवाइस यूज होते हैं वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। जैसे कि मेरे पास डिवाइस होते थे Hub, आजकल तो Hub यूज नहीं होता, Switch, उसके बाद में Router, एक Bridge नाम का भी Devices होता था, ठीक है, जिसको Hub का ब्रॉडकास्ट डोमेन क्लियर करने के लिए बनाया गया था, because Hub एक ही टाइम पे बार-बार ब्रॉडकास्ट करता है और Bridge का यूज करके हमने ब्रॉडकास्ट को रोकना होता है। तो डिस्कस करते हैं इसके बारे में। उसके अलावा नेटवर्क के अंदर हमारे Repeater नाम का डिवाइस होता है, Gateway नाम का डिवाइस होता है हमारे पास। इसके अलावा हमारे पास केबल्स, केबल्स सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, केबल्स क्या होती हैं, ठीक है। और उसके अलावा हमारे पास सिक्योरिटी के लिए फायरवॉल नाम का डिवाइस होता है। नेटवर्क सिक्योरिटी के अंदर फायरवॉल बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा कुछ डिवाइस होते हैं जैसे Modem हो गया हमारा, जो सिग्नल कन्वर्ट करने के लिए यूज होता है, या फिर इसके अलावा Gateway हमने यूज कर लिया, या केबल बनाने के लिए हमारे पास जो हार्डवेयर डिवाइस होते हैं, लैन क्रिम्पिंग टूल हो गया, उसके अलावा लैन टेस्टर हो गया, R J forty five connector हो गया। लेकिन इनकी ज्यादा जरूरत नहीं है अभी, क्योंकि नेटवर्क डिवाइस में मेन कौन से डिवाइस है हमें वो पता होने चाहिए, क्योंकि केबल बनाने वाला जो काम आता है वो नेटवर्क फंडामेंटल्स में आता है। तो साइबर सिक्योरिटी के अंदर हमें सिर्फ Devices के बारे में पता होना चाहिए। तो जैसे मैंने डिस्कस किया था Hub, Hub हमारा एक नेटवर्क डिवाइस होता है जिसके साथ हम बाकी Devices को आपस में जोड़ते हैं। बट क्या प्रॉब्लम थी Hub की जो आजकल ये यूज नहीं हो रहा? क्योंकि Hub हमेशा ही ब्रॉडकास्ट करता है। अगर मान लो पीसी नंबर वन ने पीसी नंबर फोर को कोई डेटा भेजना है Hub के थ्रू, तो Hub क्या करेगा, उसे सभी पोर्ट्स के ऊपर ब्रॉडकास्ट करेगा। जब पीसी फोर रिप्लाई करेगा तो भी वहां पे ब्रॉडकास्ट होगा। तो ब्रॉडकास्ट होने से क्या होता है, एक तो यूनिकास्ट वाला प्रोसेस नहीं होगा वन टू वन, और बाकी पीसीज के पास इंफॉर्मेशन जाएगी वो उसे रीड भी नहीं कर पाएंगे, बैंडविड्थ यूटिलाइजेशन ज्यादा होगी, जिससे स्पीड कम होती है, इसलिए Hub का यूज नहीं हुआ। Hub भी दो तरह के होते थे हमारे, active hub and passive hub. Active hub signal regenerate कर सकते थे, लेकिन पैसिव Hub नहीं करते थे। बट फिर भी एक्टिव Hub होने के बावजूद भी Hub का यूज नहीं किया गया ड्यू टू ब्रॉडकास्ट। इस ब्रॉडकास्ट को ब्रेक करने के लिए इन्होंने एक नया डिवाइस यूज किया, Bridge.
Because अगर हम Hub के साथ डायरेक्टली एक Hub लगा दें, उसके साथ भी पीसी लगा दें, फिर से Hub के साथ Hub लगा दें, उसके साथ भी पीसी लगा दें, तो उस केस के अंदर क्या होगा, इस पीसी ने अगर डेटा इस पीसी को भेजना है तो हर जगह पे ब्रॉडकास्ट होगा, तो इतने ब्रॉडकास्ट में तो नेट की स्पीड वैसे ही नहीं आएगी। तो Bridge नाम का डिवाइस यूज होता है जी यहाँ पे, जो दो Hub के बीच में लगता है। दो Hub के बीच में लगाने का बेनिफिट ये हुआ, अब इस Hub का ब्रॉडकास्ट डोमेन यहाँ तक रहेगा, इसका ब्रॉडकास्ट यहाँ तक रहेगा। उससे होगा क्या, ये अपने एरिया के अंदर ब्रॉडकास्ट करेगा, ये अपने एरिया के अंदर करेगा, जिससे स्पीड पे हमें इफेक्ट मिलेगा, मतलब स्पीड ज्यादा बढ़ेगी और बैंडविड्थ कंजम्पशन कम हो जाएगी। तो उसके बाद जब Hub और Bridge से हमने ये सॉल्व कर लिया, तो एक नया डिवाइस लॉन्च हुआ जिसका नाम Switch था, और जो आजकल भी हर एक जगह पे कंपनीज में यूज हो रहा है। इसी Switch को बोलते हैं multi port bridge. Multiport bridge, multiport bridge मतलब Bridge की तरह ये भी ब्रॉडकास्ट डोमेन को अलग-अलग कर सकता है, ब्रॉडकास्ट को। तो Switch का काम तो सेम एज Hub था, like it is used to share the data between devices. ये भी Hub की तरह अपने पीसीज को जोड़ने का काम करता है, बट बेनिफिट क्या है इसका कि Switch हमारा स्मार्ट डिवाइस है। Switch हमारा है स्मार्ट डिवाइस, क्योंकि Switch पहली बार तो ब्रॉडकास्ट करता है। ब्रॉडकास्ट मतलब फर्स्ट टाइम ब्रॉडकास्ट मतलब सभी के साथ इंफॉर्मेशन भेजेगा, क्योंकि उसे आइडेंटिटी का पता नहीं होता पीसी वन कौन है, पीसी टू कौन है, पीसी थ्री कौन है। तो वो स्मार्ट डिवाइस कैसे है, जब वो ब्रॉडकास्ट करता है तो वो क्या करता है, अपने पास एक टेबल क्रिएट करता है जिसको हम बोलते हैं मैक टेबल। तो मैक टेबल करने से पहले हमें पहले मैक का पता होना चाहिए, what is MAC address. MAC address हमारा होता है जी media access control. Media access control address होता है जो 48 बिट का होता है और हेक्साडेसिमल फॉर्मेट के अंदर होता है, हेक्साडेसिमल। और ये एड्रेस मेरा हर एक Physical device का यूनिक होता है, इसलिए इसे फिजिकल परमानेंट एड्रेस कहते हैं। जब हम Switch के साथ पीसीज का यूज करते हैं, जैसे एक पीसी, दो पीसी, तीन पीसी, चार पीसी, मान लो इसका मैक एड्रेस ए है, इसका बी, इसका सी, इसका डी है, तो जब एक बार मैसेज होता है यहाँ पे तो Switch अपने मैक टेबल में लगा लेता है कुछ ऐसे कि एफ जीरो बाय वन पे ए जुड़ा है, जीरो बाय टू पे बी जुड़ा है, जीरो बाय थ्री पे सी जुड़ा और जीरो बाय फोर पे डी जुड़ा हुआ है।
ठीक है, तो ये सारा डेटाबेस इसके पास आ गया। पहली बार इसने ब्रॉडकास्ट किया था, लेकिन आफ्टर फर्स्ट ब्रॉडकास्ट ये करना शुरू कर देता है यूनिकास्ट, जिससे मेरा ट्रैफिक कम आएगा और बैंडविड्थ कंजप्शन भी कम होगी, जिससे स्पीड मेरी फास्ट रहेगी। और, और नेटवर्क डिवाइस के अंदर हमारा स्विच जो होता है वो दो तरीके का होता है, manageable switch, unmanageable switch. Manageable switch वो होते हैं जिनको हम कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, और अनमैनेजेबल स्विच हमारे नॉट कॉन्फ़िगरेबल होते हैं। नॉट कॉन्फ़िगरेबल मतलब जो भी हमारा काम होता है, सिक्योर पोर्ट सिक्योरिटी हो गया, वीलैन्स हो गया, इंटर वीलैन हो गया, वो मैनेजेबल स्विच के ऊपर ही बनेगा। बाकी इसके अलावा लेयर के हिसाब से भी ये डिवाइडेड है कि डेटा लिंक लेयर के ऊपर और नेटवर्क लेयर के ऊपर कौन से डिवाइस आते हैं। नेटवर्क लेयर पे एल थ्री स्विच आते हैं, डेटा लिंक लेयर पे एल टू स्विच आते हैं। तो एल टू स्विच को सिंगल लेयर स्विच और एल थ्री स्विच को मल्टी लेयर स्विच कहा जाता है। अब मल्टी लेयर स्विच आपका Router की तरह काम करता है। और Router क्या होता है जी? Router होता है हमारा एक वैन डिवाइस, वैन डिवाइस जो मेरा एक नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क तक डेटाबेस ट्रांसफर करता है। मतलब एक सेम नेटवर्क आईडी से दूसरे डिफरेंट नेटवर्क को डेटा पहुंचाने के लिए जो डिवाइस आता है उसे Router बोलते हैं, और Router ही हमारा इंटरनेट बनाने के काम में आता है। ठीक है, तो Router के बारे में आगे भी हम बात करेंगे इसके अंदर। इसके अलावा कुछ बेसिक डिवाइस जैसे Modem हो गया, ये use to convert the signal होता है, इसके अंदर एनालॉग टू डिजिटल और digital to analog signal convert होते हैं। Repeater नाम का डिवाइस सिग्नल बूस्टर है, it is use to regenerate the signal. अगर मेरा सिग्नल वीक हो जाए तो मैं Repeater का यूज करता हूं। उसके अलावा आ गया मेरा फायरवॉल। फायरवॉल मेरा एक सिक्योरिटी डिवाइस है, it is used for security, like it is used to prevent unauthorized access from outsiders. अगर आप बाहर से कोई भी अनऑथराइज्ड पैकेट को रिसीव नहीं करना चाहते तो आप फायरवॉल का यूज कर सकते हो। और उसके अलावा Gateway नाम का डिवाइस होता है आपका, it is the exit point of your network. Exit point का मतलब है जहां से नेटवर्क बाहर जाता है। और इसके अलावा जो लास्ट में डिवाइस हमारे पास होता है जी, वो होता है हमारा केबल्स। ठीक है जी, तो केबल्स के बारे में हम नेक्स्ट वीडियोस के अंदर पढ़ते हैं। Thank you so much.